नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं रजत देवगन। आज जब एक दिन की छुट्टी के बाद ट्रेडिंग करने लौटे तो अंतर्राष्ट्रीय संकेत बेहद खराब थे। अमेरिकन मार्केट्स ढीले बंद हुए थे, ऊपर से एशिया बाजारों के संकेत कमजोर। Gift nifty बता रहा था 70 से 80 पॉइंट्स उड़ जाएंगे शुरुआती सत्र में, तैयारी कर लो। तो ऐसे ही हुआ, उन्नीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर के लेवल पे ओपन हो गए, उसके बाद एक डिप आया, 19,317 तक पहुंच गए, लेकिन निचले स्तरों से फिर से पलटी मार दी और लगातार दूसरा ट्रेडिंग सेशन ऐसा गुजरा है जब लोअर एंड से रिकवर होकर बंद हुए हैं और तगड़ी रिकवरी के साथ बंद हुए हैं। आज के दिन का हाई है उन्नीस हज़ार चार सौ बयासी, क्लोजिंग आई है उन्नीस हज़ार चार सौ पैंसठ, तीस पॉइंट्स Nifty ने बढ़कर क्लोज दिया है, लेकिन पिक्चर ये 30 पॉइंट्स की नहीं है, निचले स्तरों से रिकवरी की है। Nifty बैंक 144 अंक गिरकर बंद हुआ है, क्लोज टू क्लोज तैंतालीस हजार नौ सौ छियालीस, लेकिन ये भी निचले स्तरों से संभल गया। sensex एक सौ सैंतीस अंकों के गेंस के साथ बंद हुआ है पैंसठ हजार पांच सौ उनतालीस के लेवल पे। इंट्राडे में जो रिकवरी आई है वो देखिए आप, Nifty का आज के दिन का लो है उन्नीस हजार तीन सौ सत्रह, उन्नीस हजार चार सौ पैंसठ की क्लोजिंग है, 148 अंक निचले स्तरों से संभल कर बंद हुआ है, लगभग पौने एक परसेंट के आसपास बैठता है। Nifty बैंक तैंतालीस हजार छह सौ की आज के दिन का लो है और जो रिकवरी आई उसमें क्लोजिंग आई है तैंतालीस हजार नौ सौ छियालीस की, यानी कि 346 अंकों के गेंस के साथ निचले स्तरों से संभल कर बंद हुआ है। एडवांस डिक्लाइंस 24 शेयर्स Nifty के हरे निशान में, 26 शेयर्स लाल निशान में बंद हुए, लेकिन जो तेजी पकड़े हुआ था वो तो अपोलो हॉस्पिटल्स, आज लगभग ढाई परसेंट से ज्यादा की तेजी। इसके अलावा बहुत सारे स्टॉक्स आपको ऐसे दिखाई दे जाएंगे, शुरुआती एक घंटे में हलचल नहीं थी लेकिन उसके बाद धीरे धीरे करके पिकअप कर रहे थे, जैसे कि अल्ट्राटेक हर घंटे खरीदारी देखी स्टॉक में, निचले स्तरों से रिकवरी थी, आज लगभग सवा दो परसेंट चढ़ा। एनटीपीसी दो परसेंट चढ़ गया, इन्फोसिस शुरुआत में तेज हो गया था, उसके बाद स्टेबल रहा पौने दो परसेंट की तेजी के साथ। Nifty पे आज सबसे ज्यादा असर इन्फोसिस का ही था। वैसे टाटा मोटर्स पौने दो परसेंट के आसपास तेज हुआ, लेटर हाफ में और तेज तेजी के साथ बंद हुआ है। Nifty लूजर्स में टाटा स्टील और हिंडाल्को, आज मेटल्स का दिन खराब था, डेढ़ परसेंट से लगभग दो परसेंट के आसपास की सफाई इन स्टॉक्स की हो गई। Adani ports, HDFC life, Bharti Airtel, ये कुछ ऐसे स्टॉक्स थे जो Nifty पे दबाव में थे। एफएनओ गेनर्स में India bulls, housing finance कमाल की तेजी बनी है आज लोअर लेवल्स पे फिर से सवा पांच परसेंट की तेजी के साथ हुआ है बंद। एस्कॉर्ट सवा चार परसेंट चढ़ गया, पीईएल लगभग चार परसेंट चढ़ गया, ल्यूपिन और ओएफएसएस ये स्टॉक लगभग तीन परसेंट के आसपास चढ़ते हुए नजर आए। एफएनओ लूजर्स में हिंद कॉपर छह परसेंट टूटा है, सीजी कंज्यूमर लगभग छह परसेंट टूटा, इंडस टावर्स छह परसेंट टूटा, कोफोर्ज शुरुआत तो बहुत ही जबरदस्त थी लेकिन ऊपरी स्तर पर संभल नहीं पाया, पहले एक घंटे से ही मुनाफा वसूली शुरू हो गई, चार परसेंट टूट गया कुल मिलाकर। हायर एंड से देखोगे तो और खराब पिक्चर थी। इंडिगो साढ़े तीन परसेंट टूट कर हुआ है बंद। यहां पर इंडिगो में एक ब्लॉक ट्रेड हुआ है जिसमें गंगवाल फैमिली ने अपना कुछ स्टेक बेचा है, उसका एक इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आया। डिफेंस, आज ये सेक्टर था जहां पर हुआ है कमाल, रिटर्न्स छोटे मोटे नहीं थे, रिटर्न्स थे डबल डिजिट रिटर्न्स। जीआरएसई यानी कि गार्डन रीच शिप बिल्डर्स ये लगभग 18 परसेंट की चढ़ाई चढ़ गया, कोची शिपयार्ड साढ़े सत्रह परसेंट चढ़ गया, मिधानी ग्यारह परसेंट चढ़ गया। इसके अलावा पारस डिफेंस छह परसेंट चढ़ा है, जेंटेक पांच परसेंट और मैजडॉक भी चार परसेंट के आसपास चढ़ता हुआ नजर आया। लपक लिए ट्रेडर्स ने डिफेंस स्टॉक्स लोअर एंड पे।
पेपर स्टॉक्स में भी खरीदारी थी, जिसमें तमिलनाडु न्यूज़प्रिंट लगभग साढ़े दस परसेंट चढ़ा है, वेस्ट कोस्ट पेपर सात परसेंट चढ़ा है, जेके पेपर लगभग छह परसेंट चढ़ा, जीनस पेपर ग्यारह परसेंट ऊपर था, पदमजी पेपर आठ परसेंट ऊपर था और ओरिएंट पेपर साढ़े छह परसेंट ऊपर था। एक खबर आई दिन के दौरान कि कैबिनेट ने पीएम ई बस सेवा के लिए सत्तावन हजार छह सौ तेरह करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी। ये खबर इतनी तगड़ी थी कि इससे जुड़े हुए जो स्टॉक्स थे, जो कंपनियां थी, वो एकदम से तेज हो गई, जैसे कि जेबीएम ऑटो साढ़े नौ परसेंट उछलकर बंद हो गया, ओलेक्ट्रा खुशी के मारे नौ परसेंट चढ़ गया। इसके अलावा टाटा मोटर्स लगभग पौने दो परसेंट चढ़ा है और अशोक लेलैंड शुरुआती सत्र में एक्टिव था, उसके बाद स्टेबल रहा, लेकिन करीब करीब एक परसेंट के आसपास चढ़कर बंद हुआ है। ऑटोज में वैसे टाटा मोटर्स, एमएनएम, मारुति, अशोक लेलैंड ये सब स्टॉक्स आज तेज थे। भारत फोर्ज, सोना कॉमस्टार में भी हल्की खरीदारी देखने को मिल रही थी, लेकिन जो नहीं चले वो थे tube investments, Hero MotoCorp, Eicher Motors, आधे फीसदी से लगभग पौने तीन परसेंट के आसपास की गिरावट इन स्टॉक्स में। मीडिया में आज नजारा में खेल हो गया, पांच परसेंट तेज हो गया stock. Navneet education, network 18, dish TV, Zeel में हल्की खरीदारी होती हुई नजर आई, सवा एक परसेंट से तीन परसेंट के आसपास की। रियल एस्टेट स्टॉक्स में आज तेजी देखने को मिल रही थी, जिसमें लोधा लगभग चार परसेंट चढ़ा है, डीएलएफ, फीनिक्स लिमिटेड और ओबरॉय रियल्टी में हल्की खरीदारी होती हुई नजर आई। हेल्थ केयर स्टॉक्स में आज तेजी थी, जैसे कि ल्यूपिन तीन परसेंट चढ़ा है, अपोलो हॉस्पिटल ढाई परसेंट चढ़ा, मैक्स हेल्थ, जायडस लाइफ सवा दो परसेंट चढ़े हैं, Laurus lab, Syngene, doctor Reddy's में एक परसेंट से डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी बनी। ये निचले स्तरों से रिकवर हो रहे हैं स्टॉक्स। मेटल्स का दिन खराब था, हिंद कॉपर तो टूटा ही छह परसेंट, इसके अलावा वेल्सपन कॉप ढाई परसेंट नीचे, steel authority, JSPL, Tata steel, जिस भी कंपनी का नाम लोगे उसके स्टॉक्स में आज गिरावट थी, दो परसेंट से सवा दो परसेंट के आसपास की। रत्नामणि, नालको, हिंडाल्को सब स्टॉक्स कमजोर थे, डेढ़ परसेंट पौने दो परसेंट। प्राइवेट बैंक्स का भी आज स्ट्रक्चर थोड़ा डैमेज था, ऊपरी स्तरों पर दबाव ज्यादातर बैंक्स दिखा रहे थे, जिसमें RBL bank, Bandhan bank, Axis bank, इन स्टॉक्स पर दबाव था। सबसे ज्यादा टूटा है आरबीएल सवा दो percent, IndusInd, Federal bank, Kotak bank, HDFC bank में हल्की बिकवाली देखने को मिली। एचडीएफसी बैंक शुरुआती सत्र में बहुत कमजोर था, लेकिन वो धीरे धीरे करके पिकअप कर गया। फाइनेंशियल्स का दिन खराब था, मुथूट फाइनेंस दो परसेंट नीचे बंद हुआ है, चोला फाइनेंस दो परसेंट लुढ़क गया, ICICI Pru, HDFC life, Bajaj Finserv एक परसेंट से पौने दो परसेंट ढीले हो गए, आईईएक्स, श्रीराम फाइनेंस और बजाज फाइनेंस पर भी दबाव रहा। मिड कैप गेनर्स की सूची है लंबी। एक स्टॉक है जॉनसन कंट्रोल हिताची, ये पिछले कुछ दिनों से बहुत एक्टिव हुआ है और आज के दिन भी उन्नीस परसेंट चढ़ गया ये स्टॉक। डीबी रियल्टी साढ़े सोलह परसेंट चढ़ गया, पीटीसी इंडस्ट्रीज दस परसेंट चढ़ गया। ये कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जो लगातार चढ़ रहे हैं बाजार में, थोड़ा कॉशियस रहिए। श्नाइडर साढ़े आठ परसेंट चढ़ा है, मॉर्पन लैब साढ़े सात परसेंट चढ़ गया, अनंतराज साढ़े सात परसेंट चढ़ा है। इसके अलावा जो छोटे बैंक्स हैं, सरकारी banks, IOB, central bank, UCO bank, इन स्टॉक्स में तेजी थी, जिसमें आईओबी सवा सात परसेंट तेज हुआ। शिल्पा मेडिकेयर सात परसेंट ज्यादा चढ़ गया। एक स्टॉक है कल्याण कुंज, ये पिछले कुछ दिनों में बहुत एक्टिव हुआ है और आज भी सात परसेंट चढ़ गया। अरविंद और जेएसडब्ल्यू एनर्जी साढ़े छह परसेंट चढ़ते हुए नजर आए। जेएसडब्ल्यू एनर्जी कमाल कर रहा है वीकली चार्ट्स पे। मिड कैप लूजर्स में एचओईसी को पाएंगे आप, साढ़े पंद्रह परसेंट टूटा है, यूफ्लेक्स सात परसेंट टूटा है, पॉलीमेडिक्योर पांच परसेंट टूटा है, चेन्नई पेट्रो साढ़े चार परसेंट टूट गया, electro steel castings, fame industries और केएनआर कंस्ट्रक्शंस चार परसेंट हल्के होकर हुए हैं बंद। एसबीएफसी फाइनेंस की दमदार लिस्टिंग, सत्तावन रुपए का इश्यू प्राइस, ओपनिंग थी बयासी, सीधा चौवालीस परसेंट के गेंस के साथ ओपनिंग होती हुई नजर आई। हाई लग गया 95.45, क्लोजिंग आई है 92.65, यानी कि लगभग बासठ पॉइंट पांच परसेंट के रिटर्न लिस्टिंग डे वाले दिन निवेशकों को दिए हैं। बहुत ही तगड़ी लिस्टिंग एसबीएफसी फाइनेंस की आज होती हुई नजर आई है। अब आगे क्या होगा, कल है वीकली एक्सपायरी, तो जो मूव आना था निचले से रिकवरी है। पैटर्न तो यही है कि लोअर एंड पे खुलते हैं, उसके बाद रिकवर होते हुए नजर आते हैं, पिक होते हुए नजर आते हैं। और ये जो क्लोजिंग हुई है उन्नीस हज़ार चार सौ पैंसठ के लेवल की, ये क्लोजिंग भी बहुत बढ़िया है, लेकिन बेहद टाइट रेंज में फंस गए हैं। ये 19,300, 19,250 नीचे है और ऊपर 19,550 से 19,600 ऊपर है। बहुत ही ये रेंज ऊपर से रेंज और सिकुड़ती जा रही है, तो अलर्ट रहिए। जब एक मूव आएगा बहुत तगड़ा आएगा इस बार मार्केट में, और जिस भी साइड गए, कोई भी सिरा हमने पहले तोड़ा तो उस साइड बाजार हो चलेगा। अभी तो कंसोलिडेशन फेज है और कल वीकली एक्सपायरी है तो कंसोलिडेशन में ही रहेगा मार्केट, लेकिन ये रेंज सिकुड़ती जा रही है। हो अब ये रहा है कि नीचे खुलते हैं तो विपरीत दिशा में ट्रेड होता है, ऐसे अगर ऊपर खुल जाएंगे गैप अप तो फिर विपरीत दिशा में ट्रेड होता हुआ नजर आएगा। तो ट्रेडिंग कॉशियस तरीके से करनी चाहिए। इंट्राडे ट्रेड थोड़े संभल के लें, पहले घंटे की ट्रेडिंग हो जाने दें, उसके बाद धीरे धीरे करके जो स्टॉक्स पिकअप होते हैं उन पर नजर रखें। बाजार में आज के स्ट्रक्चर के हिसाब से तो पुल बैक जारी रहेगा, क्योंकि Nifty ने पिछले दिन का लोन ही टेस्ट किया और हाई को क्रॉस करके क्लोजिंग की है पिछले दिन की, तो फिर ये बेहतर स्ट्रक्चर माना जाएगा। तो ये पुल बैक थोड़ा और कंटिन्यू हो सकता है। नीचे उन्नीस हज़ार तीन सौ, उन्नीस हज़ार चार सौ की जो पुट राइटर्स हैं वो बहुत हैवी हैं, अभी समझ में आता है वहां पर आज राइटिंग बहुत ज़्यादा देखने को मिली है। ऐसे ही ऊपर उन्नीस हज़ार पाँच सौ, उन्नीस हज़ार छः सौ के कॉल में भी राइटिंग हो रखी है। उन्नीस हज़ार छः सौ के लेवल्स को पार करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो बाजार एक रेंज में रहेगा और कॉन्ट्रा ट्रेड्स होते हुए नजर आएंगे, स्टॉक स्पेसिफिक मार्केट रहेगी। लेकिन अगर आपको चाहिए एग्जैक्टली वो लेवल्स जिसको देखकर आप Nifty और Nifty बैंक पे ट्रेड कर सकते हो, या फिर इंटरनेशनल मार्केट्स की डेवलपमेंट, स्टॉक स्पेसिफिक खबरें, ब्रोकिंग हाउसेस के reports, market outlook, put call ratio Nifty और Nifty बैंक का और एफ I S index specific कैसे पोजीशंस बना रहे हैं, तो ये डेटा आपको मिलता है मार्केट ओपनिंग से पहले एक न्यूज़ लेटर के जरिए, जो कि biztak कम्युनिटी पेज पे शेयर हो जाता है। तीन कैटेगरी के प्लान्स biztak ने लॉन्च कर रखे हैं यूट्यूब पे, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिसकी जानकारी आपको biztak के यूट्यूब पेज के होम पेज पे मिल जाएगी। इसमें 159, 299 और 599 रुपीज़ पर मंथ रिस्पेक्टिवली की कॉस्टिंग रखी गई है। एक तो न्यूज़ लेटर की सुविधा है, इसके अलावा कोई भी सवाल अगर आप पूछते हो लाइव चैट शो के दौरान तो आपके सवालों को पहले एड्रेस किया जाता है, आपको मिलती है प्रायोरिटी। गोल्ड और प्लैटिनम हायर ग्रेड प्लान्स हैं जिसमें वीकली न्यूज़ लेटर की सुविधा है, साथ ही साथ बिज चैट के माध्यम से आप biztak के एंकर्स और बाजार के एक्सपर्ट्स के साथ कनेक्ट भी हो सकते हो, स्पेशल शोज ऑर्गेनाइज होते हैं उसके लिए। और प्लैटिनम हाईएस्ट ग्रेड प्लान है जिसमें तमाम फीचर्स अभी तक के बताए हुए मौजूद हैं, साथ ही साथ पोर्टफोलियो डॉक्टर की सुविधा मौजूद है। तक का कोई भी इवेंट होता है तो आपको एक्सक्लूसिव लाउंज एक्सेस मिलता है और क्वार्टरली वेबिनार में जुड़ने का मौका मिलता है जिसमें बाजार के एक्सपर्ट्स आपको बताते हैं कि stock market में कैसे ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट की जाती है। 10 बजे का ऑप्शन ट्रेड भी आपके काम का, लेकिन वो तभी करें जब ऑप्शंस में आपकी गहरी पकड़ हो, क्योंकि सभी कहता है कि इक्विटी ऑप्शंस में 10 में से 9 ट्रेडर्स नुकसान करते हैं। अगर आपकी ऑप्शन पकड़ मजबूत है तभी आप ऑप्शंस का रुख करें, नहीं तो फिर कैश मार्केट में धीरे धीरे करके स्टॉक्स को एक्यूमुलेट करें। फिलहाल मार्केट एक दायरे में है, लेकिन अलर्ट ये कि जब ये रेंज टूटेगी तो उसके बाद बहुत ही तगड़ा मूवमेंट इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा। किस छोर तोड़ती है ये रेंज, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। पर अभी यूएस एफओएमसी की जो बैठक थी पिछली, उसके मिनट्स ये इंपैक्ट डालेंगे अमेरिकन मार्केट्स में भी, और कल देखना होगा उसका इंपैक्ट इंडियन मार्केट पे भी।
BizTak आपके लिए लाया है प्रीमियम मेंबरशिप प्रोग्राम, जहां आपको मिलेंगे कई सारे फायदे, जिनमें मार्केट न्यूज़लेटर, लाइव चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ। इस प्रीमियम सब्सक्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सिल्वर, गोल्ड और प्लैटिनम, जिनकी शुरुआत मात्र एक सौ उनसठ रुपए महीने से होती है। इससे जुड़ना भी बेहद आसान है। BizTak के यूट्यूब चैनल पर जाएं, ज्वाइन बटन पर क्लिक करें और अपना प्लान सिलेक्ट करें। बस बन गए आप हमारे प्रीमियम मेंबर।